हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ indori poha की रेसिपी। इससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने ले लिए हैं 250 ग्राम मोटे वाले पोहे, जिसे मैंने दो बार पानी से धो लिया है। ये देखिए, अब मैंने ले लिया यहाँ पे एक कढ़ाई, इसमें डाल दिए फोर टेबल स्पून तेल का। अब हम इसमें डाल देंगे हाफ टेबल स्पून सरसों के दाने या राई दाने। इसे हम मिला लेंगे और इसे हम अच्छे से चटकने देंगे। हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से मूंगफली के दाने, इसे भी हम मिला लेंगे और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसे हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसमें से अच्छे से खुशबू ना आने लग जाए और ये अच्छे से फ्राई ना हो जाए। तो ये देखिए, हमारी मूंगफली अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे मिर्च। यहाँ पे मैंने तीन हरी मिर्च ली है जिसे स्प्लिट कर लिया है। साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़े से करी लीव्स। अब हम इसमें ऐड कर देंगे one by four table spoon हींग। इसे हम मिला लेंगे। ये देखिए, अब हम इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए आलू। मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का आलू लेके इसे बॉईल करके छिलके निकाल के कट कर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चुटकी हल्दी का पाउडर। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे one by four table spoon धनिए का पाउडर। इसे हम मिला लेंगे। अब इसे हम आधे से एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, एक मिनट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने पोहे को। अब हम इसमें डाल देंगे वन बाई फोर टेबल स्पून नमक। साथ ही हम इसमें डाल देंगे पाउडर्ड शुगर या आइसिंग शुगर। ये मैंने शक्कर लेके पीस लिया है। इसे हम two and one by four table spoon डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे नींबू का रस। मैंने यहाँ पे एक टेबलस्पून नींबू का रस ले लिया है, इसे भी हम डाल देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी छिटक देंगे। इससे हमारे पोहे बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट बनते हैं। अब हम इसे मिला लेंगे। ये देखिए, बस हम इसे हल्के हाथों से अच्छे से मिलाते जाएँगे ताकि हमारे जो पोहे हैं वो टूटे नहीं। ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसे एक से दो मिनट के लिए रख के इसे मीडियम हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारा पोहा अच्छे से मिक्स हो चुका है। आपको लाइटिंग की वजह से इसका कलर थोड़ा डार्क लग रहा होगा, नहीं तो ये बिल्कुल लाइट कलर के बने हुए हैं। तो ये देखिए, हमारा पोहा रेडी है। अब हम कर देंगे फ्लेम को ऑफ। अब हम कर लेंगे सर्व अपने पोहे को।
ये देखिए हमारे पोहे काफ़ी खिले खिले बने हुए हैं, बिल्कुल टूटे भी नहीं हैं। अब हम इसमें गार्निशिंग कर लेंगे प्याज की, साथ ही इसमें गार्निशिंग कर लेंगे हरी धनिया की। और इंदौरी indoripoha का मेन इंग्रेडिएंट होता है इंदौरी सेव। यहाँ पे मेरे पास इंदौरी सेव नहीं थी तो मैंने यहाँ पे हल्दीराम की रतलामी सेव यूज़ कर ली है। इसकी भी हम गार्निशिंग कर देंगे। इंदौरी सेव और रतलामी सेव का टेस्ट लगभग सिमिलर ही होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे रतलामी सेव ले लिया है। तो च-, तो देखिए हमारा पोहा बनके बिल्कुल रेडी है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you.